हेलो फ्रेंड्स मेरा नाम है छापिपा तो मैं अभी आपको बता हुगा कि आपको फर्गी ने गर में कैसे रूम हो सकते हैं कि यहां पर कोई भी लड़का किसी भी कोचिंग के लिए आता है नियू स्टुडेंट कि उसे बहुत सी प्रॉब्लम होती है दो इहां पर जिसे पीजी कैसे रूम है तो मैं अपको बता हुग हूग कि आप कैसे रूम सकते हैं यहां पर जब मैंने आया था तो मुझे बहुत सी प्रोग्रम होई थी तो यह प्रोग्रम आपको भीना हो इसलिए मैं आपके लिए वीडियो बना रहा हूं तो इसमें सबसे पहली बार जब भी कहीं भी आप पीजी या रूम लें हैं पीजी जैसे ज़रा घर लोग लेते हैं तो यहां पर जब दी पीजी लेना तो हमेंचा पने ज़ने हुए ह एग्रिमेंटरियो के हुए हुक है यहां होहँ आप मैं सबस्क्राइब नहीं पर एक पने से रहा हूंLabम कुश्स i am आधे मेरा एक दोस्त था, आय था दो दिन पहले उस बंदे को यहां से निकाल दिया कि तुक्य बंदे न गोल खाना से ही नहीं है तो इसे निकाल दिया था जो पिछले वस्टल से हम रहते थे अभी तो जैसे यहां पर लोगों को हॉस्टल या पीजी या रूम रेंट पे लेना है लेकिन फिर भी मैं अभी आपको बता हूं कि मुखरजी नगर में आप उसे कैसे यूज कर सकते हैं तो से अप्लिकेशन का नाम है मैजिक ब्रिक्स यहां पर उसमें पीजी और रूम को ग बारे में तो आप सिंपल गूगल प्ले स्टोर से डाउनलोड करें ला ज्यादा बड़ा नहीं है आठ हैं भी गाए तो अब करने के बाद देख सकते हैं जैसे यह सर्च प्रोपर्टी है आपको जिस भी लोकेशन में लेना है तो लोकेशन डाली है जैसे हमें मुखरजी न अगर मुखरजी जालने के बाद आपको पीजी लेना है फ्लैट लेना है या रेंड पर रूम रूम गहरा भी मिलते हैं तो रूम लेने के बाद यासे में पांच जार और आंसे तश्यार के बीज में तो बस यह जालने के बाद है और इसके बाद बहुत सारे पीजी आपके सामने आ गए अपने बजट के साब से जैसा भी हो आप से फोन में पोन नमबर भी दिये गए हैं सबसे बात कर सकते हैं जैसे दस जार रुपाय में आपको अपने बजट के साथ जैसा भी लेना हो इससे मिल जाएगा और हमेशा एक बात या रखना एग्रिमेंट एक ही महिने का साइन करना पहले क्योंकि नई सिटी है तुपा नहीं रहता लड़कों को अब किसी के रिलेटव नहीं रहते तो उन्हें बात करते हैं पर वीडि पोसिस करूंगा कि एक दू पीजी अच्छे से डूड़के उनमें डालता हूं जिसमें अभी मैं रहता हूं वह भी थोड़ा गटिया है तो उसकी वीडियो भी डाल दूगा भाई इस साइड ना है तो देख लेना आप अपने बजट के साथ से और हमारे चैनल को सब्सक्र सब्सक्राइब भी कर लेना है ठीक है मैं ऐसी वीडियो डालता रहूंगा जब भी आपको जरूरत पड़ेगी है थैंक्यू